जो की फ्यूचर लेवरेज के हिसाब से है फ्यूचर पस्पर और अगर बॉक्स ऑफिस की बात किया तो जबर्दस परफॉर्मन्स राफ फिल्म का और आज शाम चार बजे पतार मंत्री फिल्म देखने वाले हैं किस तरह से साबा मति रिपोर्ट ने बॉक्स ऑफिस पो भी बॉक्स ऑफिस पर भी दसाबा मति रिपोर्ट का शांदार प्रदोशन लगातार दो हफ्तों से जारी है और आज इस फिल्म को प्रदान मंत्री खुद देखने वाले हैं और साफ तोर पर इस फिल्म को अच बहुत ही सकरात्मत रियाक्शन मिले हैं जिस तरह से साब फिल्म अच्छे रियाक्शन साथ सफलता के जंडे गार देखाई गई यह फिल्म जी आचर देखिए दीतरा हाफ्ता हो रहा है और साबर मती रिपोर्ट लगाता जो है बरसकों की तरफ से प्रशंसा बटो रही है हम जानते हैं कि सच्ची घटना से प्रेडित यह फिल्म है साल 2002 में गुद्रा कांट हुआ था हम ने देखा था है इसमें किस तरह से सड़्यांत करके एक प्रेन को जलाया गया था काफी संक्या में काज सोब को की उसमें मौत हुई थी और शुरुआत में किस तरह से बाप एक पूरा बाप एक कोशिश की गई कि इसको एक आग लगने की घटना बताया गया लेकिन जब जाज की पुलिस ने अपनी तफ्चीश की तफ्चीश में इस बाद का पता चला कि एक साजीशा में इस पूरी घटना को अच्याम गया गयाता हम जानते हैं कई लोग को सजा भी हुई है इस मामले में इसमाला उच्छम नयायाला तक पहुचा था और उसी घटना के प्रजित यह कहानी है जीरत्वणा के निदेशन में बनी है वीकान मैसी इसमें फूं के ग लिखने के लिए प्यों मोजी जा रहे हैं आज बालयोगी ऑडिटोरिया में दिल्ली में चार बजे वो इस फिल्म को देखेंगे और मिसी चौपा काफी एहम है क्योंकि आपको या पता है कि जिस दोरान ये घशना हुई थी तो प्यों मोजी उस वक्त पर गुजरात में थे और उस जोरान कई तरह के आरोग चत्कालिंग तरकार पर लगाए गये थे जो बाद में गलत साविट हुए थे और कहीं ने कहीं उन तमाम चीजों की परकाल करती हुए उन सचाहियों को सामने लाने वाली ये कहानी है और जो दर्शकों में भी काफी सुन्थिया पतूर दो है कि लोगों को फिल्म देखने की अपील भी की ति उसकी खुद भी प्रश्ण सा इंट अब खुदान मंच फ्री इस फिल्म को देखने जा रहे है क्योंकि कहीं न कहीं जब कहीं ऐसे राज्यों में इसे टैक्स फ्री भी किया गया और तब भी ये कहा गया था कि एक सच को की गई है सिनमा दुवरा कि आकिस तरह से पत्कालीन जो कॉंग्रेस और उनके स्वयोग्डी जनों की सरकार्थी रिल मंत्री लाली आदव से उन्होंने एक बनरजी कमिशन बनाई ती जस्टिस बनरजी के अब्रक्स्ता में उसमें जो तमाम जो चीज़े थे उसको नजर अंदाज करते हैं बिलकुल कि अलग तरह की रिपोर्ट देटी जिसको बाद में हाई कोच में भी खारिश किया था और तुरी सक्चाई बाद में सामने आई थी तो निशी तौरत एक बहुत एहम एक पॉलिटिकल घशना के तौरत भई इसको पूरे देश में देखा जाता है जिसमें उस समय गुज़ कि है था गुल्ण को उसके बाद यह फुरी सो पक्रावानी की बुंझ अबननी है तो निसे परता एक आहन फर्मी खुड देखने जाना है तो निस परता अब समझ सके है कि पी आध वायो की नेगार्ड एक सेवर पॉर्म को निशी परता कि यह जो फिल्म है दर साबर मत्री एक रिपोर्ट इसमें जो मन्च जाया जाएगा इसमें कई और मंत्री और सांसब भी क्या मंत्री के साथ क्या फिल्म देखेंगे जिवकुल स्पेशल स्क्रीनिंग हो रही है इस फिल्म की बालओयोगी ऑडीटोरियम में और मीज देखेंगे तो एक एहन दिल्म में तो पून जाजनेटिक घटना देश की तोल किस तरह से फुली किस तरह से उसकी जाच आगे बढ़ी और एक पत्रकार के जरीए उस पूरी घटना क्रम को लाने की गोशिश इस फिल्म में की गई है तो चार बजे जरूर इंतजाब रहेगा बाली जी ऑडिटोरियम में और निशी तो पर फिर्म के जो निर्माता है और आक्टर है वो जरूर खूछ होगें कि प्यम मोजी खुद आज उनकी फिल्म को देखने जा रहे हैं और इसा कम ही होता है कि पे इम इस तरह से किसी फिल्म कर देखने जा और जिस लिहाँ से उनके काम की तारीफ हुई जिस परिपकवता के साथ उन्हें अपने पर किरदाब निभाए लेकिन एक एहम बात जो यहां पर सामने निकल कर आ रही है वो यह है सुधाकर कि किस तरहां से इस पूरी कहाणी को या इस पूरी कहानी का तानाब जो इस तरह से पिरोया गया है वो कहीं न कहीं लोगों को छूती यहीं बात प्रदान मंत्री ने भी जब प्लाटफॉर्म एक्सपर लोगों से अपहील की थी कहीं न कहीं इसको साजा करती है आप देखें पूरी की पौजी पूरी पूरी बागी पूरी तरह से जल गई थी यहां तक लोगों को पहचानना तक मुश्यल हो गया था प्रिया से गुज्रे होंगे वो तमाम परिवाद जिन्हों ने अपने परिजनों को इस गष्णा के चलते इस साजीश के चलते जो यह पूरी प्लांड एक आग लगाए गई थी साबरमती एक्सपरस तो वो उस तमाम परिजनों को खोया होगा उस प्रिया को बयान करती हुई कहानी और इसके ताथ तक सच्चाई को सामने लाने वाली कहानी कि किस तरह से एक पूरे घष्णा करम को साजीश को एक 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 एक्स फिल्म के जो भी तुम से जोग हैं तो उनके लिए एक बहुत बड़ी बात आज बहुत बड़ा दिर आपके सकते हैं बिएक खास तरपर जो एक चलन चलाने की कोशिश की जाती है विपक्ष त्वारा फेक नेरेटिव सेट करने की तो कैसे अब जो आयोध्या से लौटरे उनसट राम वक्तों को गोधरा में जिन्दा जला दिया गया था जो एक फेक नेरेटिव उस वक्त सेट किया गया था उस फेक नेरेटिव के सेटिंग को तोड़ते वे फिल्म में दिखाया गया है और ये बात जन जन तक पहुंचनी जरूरी थी और इसलिए प्रधान मंत्री का ये जो एक संदेश है कि वो खुद जाकर देखेंगे दसाबर मती रिपोर्ट आग शाम चार बजे सुदा कर बिल्कुल और आचल मुझे याद है उस वक्त हमारे जर्नरिजम की पत्रकारिता करियर की शुरूआत ही हुई थी और मुझे याद है तमाम उस तमें सप्ता पर्श के जो नेता थे कॉंग्रेस के नेतर्ट तो में जो सरकार चल गई थी उन्होंने शुरू से ही बात को खार सामने तत्से सामने आते हैं उसके बात उनके बयान आते हैं तो चाहद अच्छा होता है लेकिन यह कोशी शुरू से हो रही थी कि आप आप जाद से पहले ही जो साजीश का एंगाल है उसको खारीच कर दिया जाए लेकिन इन तमाम और जो इसमें पुरी एक नाइक कर दिया अच्छा जिसकी रिपोर्ट भी बाद में नियायों ने उस रिपोर्ट को एहमीयत नहीं दी दिए बाद में जो जस्तिस नानवती मैसा कमिशन की की रिपोर्ट थी उस रिपोर्ट ने जब प्यूरी घतना क्रम से पशाक्षेथ किया साजीश का कुलाचा किया और जब अदालत में इस राजी तो जो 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 तमाम लोगों को सजा दी तो तब जाके ना सिर्थ प्रेटों को न्याय मिला और एक तरसे उस समय की जो पॉलिटिकल लीडर्शिप थी गुजरात की उन्होंने जो एक बात कही थी कि जाच के बाद तमाम प्रेटों को सामने लाए जा ज इस तरह की जो फिल्म बनाई जाती है जो तत्यों को जागर करती है बेडर बेखौफ बेटोग और पधार मंतुरी अगर उससे खुद देखने जा रहे तो यह कहीं ना कहीं क्रिएटिव फ्रेटिनिटी के लिए भी बहुत एहम माना जाता है तो बहुत-बहुत शुक्रिय कर इंतराम जानकारे को हम से साजा करने के लिए प्रण मंतुरी अधा साबा में ते रिपोर्ट चार बजे बालियों की अडिटोरियम में देखने जाएंगे पहले भी पतान मंतुरी इसकी तारीफ कर चुके इनके कलाकारों की तारीफ कर चुके वक्त टुछी ब्रेकर आप विक्ते रही है, GG News.